राधे राधे दोस्तों, आपके घर में भी बच्चों की Pant वगैरह जो पड़ी रहती हैं तो उनकी जो पॉकेट्स होती हैं उनका आज हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारी Pant थी, मेरे बेटे की छोटी Pant थी और मैंने इसमें से पॉकेट्स निकाल ली हैं। इनका use मैं यहाँ पर करने वाली हूँ और बहुत ही सुंदर आइडिया है, आपको भी पसंद आएगा। और ये जिप भी मैंने निकाल ली है Pant में से ही और इन्हीं का use हम करेंगे। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक था, ये आगे वाली साइड है, इसमें से मैंने कट कर दिया एक्स्ट्रा फैब्रिक को। और ये हमारी बैक साइड की पॉकेट्स हैं तो इनको भी मैंने यहाँ पर कट कर लिया एक्स्ट्रा फैब्रिक को। और अब हम यहाँ पर इनको इस तरह से लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बैक साइड वाली pocket को बीच में लगाएंगे। तो यहाँ पर जो इसकी किनारी है फ्रेंड्स, उसको हम यहाँ पर इस तरह से सिल लेंगे और एक बैक साइड वाली pocket और एक आगे साइड वाली pocket को हम यहाँ पर आगे दोनों तरफ में लगाएंगे, आगे पीछे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो बीच वाली pocket हम बना रहे हैं उसकी किनारी को मैं यहाँ पर सिल लेती हूँ इस तरह से। और इसके बाद में फ्रेंड्स जो जिप थी उसको हम यहाँ पर यहाँ अटैच करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर इस दोनों साइड में इसको अटैच कर लेती हूँ। तो देखिए एक साइड में मैंने लगा लिया है और अब यहाँ पर दूसरी साइड में भी लगाकर ऊपर की तरफ से भी सिलाई कर दी है। तो ये दोनों हमारी पॉकेट्स इस तरह से आएंगी। और अब फ्रेंड्स जो बीच वाली pocket है इसको हम लेते हैं और यहाँ पर देखिए किस तरह से रखना है। जो एक साइड pocket है उसके नीचे हम इसको लगाएंगे, इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर इस तरह से अच्छे से सेट कर देना है। और अब जो हमारी दूसरी साइड वाली pocket है उसको हम यहाँ पर इस तरह से पलट देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम अब हम यहाँ पर इस तरह से ऊपर से सिलाई लगाएंगे तीनों साइड से। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं नीचे वाली साइड में सिलाई लगा लेती हूँ। अभी थोड़ा सा जो फैब्रिक था फ्रेंड्स वो अभी हमारा अच्छे से मैंने कट नहीं किया था, क्योंकि सिलाई के बाद इसको कट कर लूँगी। और मैंने ये एक जो डोरी बना ली है यहाँ पर एक साइड में लगाएंगे हम। और अब मैंने यहाँ पर दोनों साइड में सिलाई कर ली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक साइड की सिलाई इस तरह से हो चुकी है, यहाँ पर भी कर ली है। और यहाँ थोड़ी सी जो हमने चेन की जिप की साइड में से जगह छोड़ी है उसमें हम यहाँ पर इस डोरी को लगा देंगे। ये लूप की तरह हमारा use आएगी। आप कभी भी इसको हैंग करना चाहते हैं, टांगना चाहते हैं तो इस डोरी के use से इसको कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब हम इसको खोल लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इसको सीधा कर लिया है और अब हमारी यहाँ पर ये pocket वाली जो पर्स है, bag है, वो रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप इस इसमें देख सकते हैं कि तीन से चार पॉकेट्स में है। आप इसको बच्चों को दे सकते हैं किट के रूप में, या फिर आप मेकअप किट के रूप में भी कहीं जाना चाहते हैं तो जल्दी जल्दी में इसमें ढेर सारा सामान आ सकता है, या फिर आप इसको फ़ोन वगैरह हैंग करके चार्ज कर सकते हैं। आप किसी भी यूज़ में इसको ले सकते हैं। तो कई सारी pocket वाली पर्स हमारी जो बन गई है। आपको मेरा आइडिया कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो एक Like कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। Thanks for watching.